हेलो मित्रों, आप सबका अपने चैनल पर स्वागत करते हैं और आज आपके सामने प्रस्तुत है बॉटनी का सिलेबस। vksu में जो बॉटनी की पढ़ाई होती है उसका सिलेबस, वो honours के रूप में उसका सिलेबस क्या है, subsidiary के रूप में बॉटनी जिसका है उनके लिए सिलेबस क्या है, और पास कोर्स या जनरल कोर्स जिन्होंने लिया है उसके लिए बॉटनी का सिलेबस क्या है, वो आपके सामने यहाँ पर प्रस्तुत है। फुल व्यू दिखाएँगे स्क्रीनशॉट लेने के लिए, फिर इसको जूम करके बड़ा करके दिखाएँगे, आप सुविधा अनुसार इसको देख सकते हैं। तो हमारे सामने जो ये फर्स्ट पेज है, ये ऊपर में लिखा हुआ है कि there shall be eight paper each consisting of hundred marks. ये botany honours के लिए है, ये सभी honours के लिए लागू होता है। जो भी honours पेपर होता है उसका आठ पेपर होता है। पार्ट वन में दो पेपर, पार्ट टू में दो पेपर और पार्ट थ्री में चार पेपर, टोटल आठ पेपर हुआ, एक सौ नंबर का होता है। जो थ्योरी वाला है वो पूरे सौ होगा, जो प्रैक्टिकल वाला होता है वो पचहत्तर और पच्चीस इस तरह से होता है। सब मिला करके ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रैक्टिकल होता है। तो ये फर्स्ट पेज जो है botany honours का फर्स्ट पेपर वन है। तो पार्ट वन का ये पेपर वन हो गया। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि पचहत्तर पचहत्तर नंबर का होता है और पच्चीस नंबर का प्रैक्टिकल होगा एक पेपर का, दोनों मिला के पचास नंबर का। तो यहाँ पर ये मिस्टेक से एक सौ लिखा हुआ है, ये एक्चुअल में पचहत्तर है, इसको पचहत्तर समझिएगा। यहाँ पे डॉटेड जो कर रहे हैं ये पचहत्तर नंबर का है। तीन घंटे का ये एग्ज़ाम होता है इसका। और इस तरह से इसमें किंगडम पढ़ना है, plant kingdom, fungi, lichen, plant disease, bryophytes, pteridophytes, ये सब पढ़ना है। एनजीओ, एक्वास्पर्म, एक्वास्पर्म, पर्ण पढ़ना है। तो ये सब इसका टॉपिक है, ये सब पढ़ लीजिएगा। फिर जो है पेपर टू आता है। पेपर टू भी पचहत्तर का, ये सही है, इसमें कोई गलती नहीं है, इसलिए इसको आपको फुल व्यू दिखा देते हैं। ये पेपर टू है हमारे सामने। पेपर टू के इतना टॉपिक है। इसमें ग्रुप ए और ग्रुप बी दो पार्ट में बटा हुआ है। इसमें दस क्वेश्चन टोटल रहेंगे। इसमें एक नंबर जो क्वेश्चन रहेगा वो पूरे सिलेबस से ऑब्जेक्टिव रहेगा, ये कंपलसरी रहेगा बनाना। और नौ क्वेश्चन जो रहेगा फिर दोनों ग्रुप से रहेगा। इसमें दोनों ग्रुप से चुन करके आपको फिर चार क्वेश्चन बनाना है, टोटल पाँच बनाना है। एक ऑब्जेक्टिव हो गया और टोटल मिला करके पाँच, तो रेस्ट बच गया चार। इसमें से two from group B and one from C compulsory है। तो आपको इस तरह से इसका आंसर बनाना है। इसमें भी सेल बायोलॉजी और जेनेटिक्स दोनों से अलग-अलग टॉपिक्स हैं। इसको थोड़ा सा जूम कर देते हैं, यहाँ से ये देख लीजिए, cell, nucleus, ribosome, mitochondria structure, function, cell wall, ये सब चीज़ इसका है, सेल के संबंधित है। और ये जेनेटिक्स में जेनेटिक्स का जो अलग-अलग थ्योरम है, कॉन्सेप्ट है, मेंडल्स लॉ, उसका एक्सपेरिमेंट किया हुआ, इस तरह से मल्टीपल एलिलिज्म, जो भी जीन थ्योरी है वो सारा यहाँ पर म्यूटेशन सब दिया हुआ है। और लास्ट में क्रॉप मूवमेंट या जर्म प्लाज्म कंजर्वेशन, इसका रोल क्या है क्रॉप इम्प्रूवमेंट में, इसको पढ़ना है। उसके बाद चलते हैं प्रैक्टिकल पर। तो प्रैक्टिकल जो है ये पचास नंबर के हो गए, पच्चीस पच्चीस पचास नंबर के। तो ये प्रैक्टिकल भी चार घंटे का होगा आपका, ये तो अपने सेंटर पर ही होता है, इसका आपको पढ़ लेना है। टॉपिक इसमें अलग अलग वाइज दिया हुआ है, सेवन स्टेप में आपका नंबर मिलता है। इसका स्ट्रक्चर एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। उसके बाद subsidiary जिनका बोटनी है उनके लिए सिलेबस ये है। उनके लिए कहा गया है कि सिलेबस जो subsidiary होता है तो पार्ट वन में होता है और पार्ट टू में होता है, दोनों में एक एक सौ नंबर का होगा, लेकिन थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों होगा तो पचहत्तर और पच्चीस के रेशियो में होगा। आप यहाँ पर देख रहे हैं थ्योरी वाला दिखा रहा है आपको पहले, ये है थ्योरी वाला प्रैक्टिकल का। इतना आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसका सिलेबस पेपर वन कहलाता है पार्ट वन में subsidiary और पेपर टू कहलाएगा पार्ट टू में subsidiary. तो ये subsidiary का सिलेबस हो गया। इसमें भी ग्रुप ए और ग्रुप बी में बटा हुआ है, सेम सिस्टम इसमें भी है। ग्रुप बी में साइटोजेनेटिक्स है और क्रॉप इम्प्रूवमेंट। ग्रुप सी भी है, structural development and reproduction in plants बताया गया है। Practical based on paper one पर है, ये पच्चीस नंबर का हो गया। आप यहाँ से प्रैक्टिकल का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद देखिए, जैसे जूलॉजी में बताए थे कि जनरल और पास कोर्स का और subsidiary का जो है एक ही सिलेबस है, लेकिन यहाँ पर अलग है। यहाँ पर ये देखिए, अब जनरल का सिलेबस आपके सामने है। ये भी subsidiary की तरह ही है, लेकिन इसमें ग्रुप देखते हैं कि डी ग्रुप तक कर दिया गया है। थोड़ा सा इसमें ज़्यादा टॉपिक है। तो जिनका ये पास कोर्स में जूलॉजी है उनका सिलेबस ये है। इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देते हैं, थोड़ा सा स्पष्ट दिखे। बायोडाइवर्सिटी ऑफ माइक्रोब्स दिखना है, cryptogams, cell biology, genetics and plant disease, इससे जुड़ा हुआ ये टॉपिक है। ए बी सी डी चार ग्रुप में इसको बांट करके पढ़ना है। डी में प्लांट डिजीज वगैरह है। फिर प्रैक्टिकल उसी तरह से पच्चीस नंबर का होगा। तो ये पेपर वन, ये पार्ट वन का कंप्लीट हुआ। अब पार्ट टू में चलते हैं। तो पार्ट टू में फिर थर्ड और फोर्थ दो पेपर होगा थ्योरी का, और दो पेपर प्रैक्टिकल का मिला करके एक ही बना दिया गया है। तो ये जो है आपके सामने इसको रखते हैं, ये पेपर थ्री हुआ, पेपर थ्री का सिलेबस हुआ ये।
यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये पचहत्तर नंबर का है, इसमें भी दो ग्रुप बना हुआ है, ए प्लांट फिजियोलॉजी, ठीक है, और दूसरा इकोलॉजी से जुड़ा हुआ है। फिर पेपर फोर, ये भी पचहत्तर नंबर का होगा पेपर थ्री तरह। पेपर थ्री यहाँ से ऊपर लिए, अब ये पेपर फोर का स्क्रीनशॉट है। इसमें भी दो पार्ट में बटा हुआ है, ए और बी में। ए में है डेवलपमेंट ऑफ प्लांट्स और बी में है प्लांट रिसोर्स यूटिलाइजेशन। तो इस तरह से इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देते हैं। उसके बाद ये बी, और जब ये पच्चीस पचहत्तर पचहत्तर डेढ़ सौ को हो गया तो ये थ्री और फोर्थ का प्रैक्टिकल हो गया। ये आपके सामने प्रैक्टिकल का पेज है, थर्ड फोर्थ लिखा हुआ है पेपर का। इसमें आपको देखिए और करके दिया हुआ है, यानी कि आप ये काम कर सकते हैं या फिर ये काम कर सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन वाइज रहता है, बहुत सुविधाजनक ये प्रैक्टिकल होता है। ये भी चार घंटे का प्रैक्टिकल होगा। फिर चलते हैं पार्ट टू का subsidiary, botany subsidiary का आपके पास सिलेबस सामने प्रस्तुत है। इसमें तीन ग्रुप है, ए बी सी। आप ए में biodiversity of seed plants and their system, B में यूटिलाइजेशन ऑफ प्लांट्स, सी में plant physiology and environmental biology. इस तरह से आप इसको कंप्लीट करते हैं। फिर पच्चीस नंबर का आपका यहाँ पे प्रैक्टिकल हो जाता है। मिस्टेक से यहाँ पे दो ही लिखा हुआ है, लेकिन पाँच छुटा है, ये पच्चीस नंबर का प्रैक्टिकल होता है। इसके बाद पार्ट टू का बॉटनी जनरल में जब चलेंगे तो subsidiary की तरह जनरल भी ये पचहत्तर नंबर का थ्योरी होगा और फिर पच्चीस नंबर का प्रैक्टिकल होगा। हम्म, यहाँ से आप ले सकते हैं इसका स्क्रीनशॉट। इसमें क्या क्या है ग्रुप ए और ग्रुप बी में biodiversity of seed plants and their systematics, और बी में है structure development and reproduction in flowering plants. इस तरह से जो है अलग अलग इसका सिस्टम बना हुआ है। एज ए होल आपको पूरा नॉलेज हो जाएगा जब आप honours के रूप में पढ़ेंगे इसको तब। ये जनरल कोर्स का प्रैक्टिकल का सिलेबस हुआ। इसका भी प्रैक्टिकल जनरल कोर्स का तीन घंटे का होता है और subsidiary वाले का चार घंटे का होता है। आपको दिखाऊं ना, ये भी प्रैक्टिकल तीन घंटा का हुआ, honours वाले का चार घंटा हुआ।
अब पार्ट थ्री में चलते हैं तो पार्ट थ्री में honours चार पेपर होगा, पाँचवा, छठा, सातवां, आठवां। तो इसमें तीन पेपर जो है थ्योरी होगा और लास्ट पेपर प्रैक्टिकल होता है। तो ये पेपर फाइव है, आपके सामने रख रहे हैं। ये पेपर फाइव है। पेपर फाइव का ये दो पेज में सिलेबस है, इसलिए इसको जूम किए तो छोटा हो गया। अब इसको जूम आउट करते हैं इस तरह से, तो बड़ा करके। तो इसमें भी ग्रुप ए में बायोकेमिस्ट्री है, एनर्जी फ्लो वगैरह कैसे होता है, और बी में मॉलिकुलर बायोलॉजी है, और सी में प्लांट बायोटेक्नोलॉजी है। तो तीन ग्रुप में इसका बटा हुआ है। इसका सिस्टम कैसे लिखा हुआ था कि ten questions has to be set, दस क्वेश्चन सेट किया रहेगा तीन घंटे के एग्जाम में। Question number one will be objective type and compulsory covering the entire syllabus. ये पाँचवा पेपर का मिला करके पूरे सिलेबस को ऑब्जेक्टिव बनाया जाएगा, वो कंपलसरी होगा बनाना। Remaining nine question have to be set from three groups A B C, और नौ क्वेश्चन ये तीनों ग्रुप से रहेगा ए बी सी से। Four questions are to be answered beside question number one. चार क्वेश्चन, चूँकि पाँच टोटल बनाना है, एक नंबर आप कंपलसरी बना ही लिए तो रेस्ट जो चार क्वेश्चन बचता है उसको इन तीनों ग्रुप से बनाना है, एक नंबर को छोड़ करके चार नंबर बनाना है। Four questions are to be answered beside question one, ठीक है। Selecting at least one from each group, एक एक क्वेश्चन हर एक ग्रुप से कम से कम लेना ही है, यानी किसी भी एक ग्रुप से दो क्वेश्चन लीजिएगा और अन्य दो ग्रुप से एक एक क्वेश्चन लीजिएगा तो पाँच क्वेश्चन टोटल हो जाएगा। तो ये इसका सिस्टम है। अब दूसरा जो पेपर चलते हैं पेपर सिक्स, ये भी एक सौ नंबर का हुआ। इसका भी आ, आप हमको लग रहा है कि सेम ही सिस्टम है। इसमें दो ग्रुप बना हुआ है, ए और बी। ए में माइक्रोबायोलॉजी है और बी में प्लांट पैथोलॉजी है। इसका क्या सिस्टम है, इसमें भी वन नंबर कंपलसरी है क्योंकि वो ऑब्जेक्टिव टाइप है, और नौ क्वेश्चन जो बनाना है, जो नौ रहता है उसमें से चार आपको बनाना है, वो ए बी दोनों से सेट किया हुआ रहेगा। और इसमें कह रहा है कि एटलीस्ट जो है वन फ्रॉम ईच ग्रुप आपको बनाना है, यानी चार क्वेश्चन में से तो किसी एक ग्रुप से आप तीन भी बना सकते हैं, दो भी बना सकते हैं, और एक तो कम से कम एक ग्रुप से बनाना ही होगा। तो इस तरह से नौ क्वेश्चन में आपको चार बनाना है, पाँच छोड़ देना है। थोड़ा सा इसको जूम कर देते हैं, पढ़ने में सहूलियत होगी। नाइट्रोजन फिक्सेशन सब उसमें पढ़ना है ग्रुप ए में। ग्रुप बी में प्लांट पैथोलॉजी है। पैथोलॉजी यहाँ डिजीज से संबंधित है। आप अभी पैथोलॉजी में जांच घर जाते हैं, जांच करते हैं, कोई डिजीज क्या डिजीज है, उसका कैसे टेस्ट होगा, ये पैथोलॉजी में सीखते हैं।
ये पेपर सेवन हुआ, ये भी फुल मार्क्स 100 नंबर का है क्योंकि ये भी थ्योरी पेपर है। सबका मिला करके प्रैक्टिकल आगे होगा। इसको जूम करते हैं। ग्रुप ए में सिस्टमेटिक्स ऑफ एंजियोस्पर्म आपको पढ़ना है। यहाँ भी दो ग्रुप है, सेम वही अभी सिक्स की तरह इसका भी सिस्टम है। ग्रुप बी में इन्वायरमेंटल बायोलॉजी है। लोग इन्वायरमेंटल बायोलॉजी से एमएससी भी कर ले रहे हैं अभी के समय में, इन्वायरमेंटल साइंस के रूप में। इन्वायरमेंट हमारा हमारा कैसा है इसको सीखने के लिए। और जब आप ये पूरा पढ़ लिए तो अब प्रैक्टिकल 100 नंबर का पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए स्पष्ट लिखा हुआ है कि practical based on paper five six seven, उस तीनों पेपर पर मिला करके, यानी तीनों से पच्चीस पच्चीस लेकर के यहाँ पर 100 नंबर का ये प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम है। ये छः घंटे का एग्ज़ाम होता है, इसलिए पूरा दिन लगता है इसका प्रैक्टिकल लेने में। बड़ा एग्ज़ाम है। तो इसमें भी कई तरह के और करके दिया हुआ है, यानी यहाँ पर भी आपको ऑप्शन मिलता है, ये बनाइए या ये बनाइए। फिर पार्ट थ्री में subsidiary नहीं होता है, इसलिए जनरल कोर्स तो होगा ना, तो ये जनरल कोर्स पार्ट थ्री का जिनका सामान्य कोर्स है, पास कोर्स है बॉटनी, उनका सिलेबस ये है। ये फुल व्यू है। अब इसको जूम करेंगे तो आपको सामने और स्पष्ट दिखेगा। पेपर थ्री में ग्रुप बना हुआ है अलग-अलग। इसमें आपको सेम टाइप बनाना है, नौ को एक नंबर कंपलसरी है और एक नंबर छोड़ करके आपको चार क्वेश्चन बनाना है। More than two from any group, दो से ज़्यादा किसी एक ग्रुप में नहीं बनाना है। इसका इस तरह से सेटिंग है कि कम से कम आपको दो बनाना है मैक्सिमम और सब मिला के चार बनाना है, यानी दो दो बना सकते हैं, एक ही से चार नहीं बनाना है। ग्रुप ए में प्लांट फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी का टॉपिक्स है और ग्रुप बी में एनवायरमेंटल बायोलॉजी है एंड यूटिलाइजेशन ऑफ प्लांट्स है। प्लांट का क्या यूटिलाइजेशन है, जैसे मस्ट वेजिटेबल ऑयल्स हम लोग खाते हैं, तेल, दाल, ये सब चीज़ का उपयोग है। और ये फिर पच्चीस नंबर का प्रैक्टिकल, चूँकि ये एक सौ का है तो पचहत्तर और पच्चीस का रेशियो में इसका नंबर बटा हुआ है। ये प्रैक्टिकल है पच्चीस नंबर का। जनरल कोर्स जिनका बॉटनी है उनके लिए। इस तरह से बॉटनी का सिलेबस कंप्लीट हुआ। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।